हेलो दोस्तों, बिहार समाचार में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में bihar के तमाम बड़ी खबरें जो आपके लिए जरूरी है उसे देखेंगे। तो फटाफट से आप सभी इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दे और आप bihar के किस जिले में रहते हैं साथ ही हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर पूछें। बड़ी खबर, bihar में उपद्रवियों पर कार्रवाई जारी। पटना के छह कोचिंग संस्थानों पर एफआईआर, 190 गिरफ्तार। जी हां, अग्निपथ भर्ती योजना के विरोध में कुछ छात्र संगठनों द्वारा जारी देशव्यापी विरोध के चौथे दिन रविवार को पटना जिला शांत रहा। दीघा को छोड़ ज्यादातर जगहों पर छिटपुट प्रदर्शन हुए। वहीं उपद्रवियों पर कार्रवाई जारी है। रविवार को भी जिला प्रशासन और पुलिस ने सख्ती के साथ हिंसा में शामिल उपद्रवियों की पहचान कर गिरफ्तार किया गया। वहीं साथ ही छह कोचिंग संस्थानों के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज की गई है। अभी तक पटना जिले में कुल 190 उपद्रवियों की गिरफ्तारी की गई है। ग्यारह के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज की गई है। अब तक दो सौ पैंसठ राउंड हवाई फायरिंग की गई है और 25 आंसू गैस के गोले दागे गए हैं। आपको बता दें कि जिन कोचिंग संस्थानों पर प्राथमिकी दर्ज कराई गई है उसमें Yatharth coaching institute Masodhi, DDS coaching institute Masodhi, Aarakshan coaching institute Masodhi, Aasra coaching institute Masodhi, target coaching Maner और निरंजन कोचिंग दानापुर शामिल है। बड़ी खबर, bihar में 350 ट्रेनें व 20 जिलों में इंटरनेट सेवा सोमवार को भी बंद। फेसबुक, व्हाट्सएप समेत 22 ऐप पर मैसेज, फोटो, वीडियो बैन। जी हां, अग्निपथ योजना के विरोध में उपद्रव, धरना प्रदर्शन और आगजनी की वजह से पूर्व मध्य रेल क्षेत्राधिकार से खुलने और पहुंचने वाले ट्रेनों का परिचालन रविवार को दिन भर बाधित रहा। ट्रेनें न चलने से यात्रियों को चौथे दिन कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। वहीं आरंभिक जानकारी के अनुसार रविवार की तरह सोमवार को भी लगभग साढ़े तीन सौ ट्रेनें रद्द रहेगी। देर रात तक ट्रेनों की सूची तैयार की जा रही थी। उधर अग्निपथ योजना के बाद हिंसा की घटनाओं को देखते हुए राज्य में इंटरनेट सेवाओं पर पाबंदी का दायरा बढ़ता जा रहा है। गया और मधुबनी के बाद रविवार को इसमें जहानाबाद, खगड़िया और शेखपुरा जिलों को भी जोड़ा गया है। अब राज्य के कुल 20 जिलों में सोशल नेटवर्किंग साइट पर रोक लगा दी गई है। वहीं जिन जिलों में पहले से इंटरनेट सेवा पर पाबंदी लगाई गई थी उसे भी 24 घंटे के लिए रविवार को बढ़ा दिया गया है। बड़ी खबर, अग्निपथ के विरोध में विपक्ष का भारत बंद आज सोमवार को नहीं होगा जनता दरबार। जी हां, विपक्षी पार्टियों के भारत बंद और अग्निपथ स्कीम को लेकर चल रहे विरोध को लेकर सोमवार को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का जनता दरबार स्थगित रहेगा। आज जनता दरबार नहीं होगा। आपको बता दें कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार हर महीने के तीन सोमवार को जनता दरबार लगाते हैं, जिसमें आम लोगों की समस्या को सुनते हैं और उसका निदान भी करते हैं। लेकिन लगातार हो रहे आंदोलन को लेकर इस महीने के तीसरे सोमवार को लगने वाले जनता दरबार को स्थगित किया गया है। साथ ही आपको बता दें कि अग्निपथ स्कीम के विरोध में तमाम विपक्षी पार्टियों ने 20 जून को भारत बंद का ऐलान किया है और इस योजना को वापस लेने की मांग की है। विपक्षी पार्टियों का आरोप है कि यह योजना युवाओं के भविष्य के साथ खिलवाड़ है। कई युवा तो फिजिकल और मेडिकल तक क्लियर कर चुके हैं, लेकिन पहले की बहाली रद्द कर दी गई है। विपक्षी दलों ने इस बंद को सफल बनाने की अपील लोगों से की है।
तो वहीं अग्निपथ योजना की वापसी की मांग को लेकर तेजस्वी का ऐलान, महागठबंधन के सभी एमएलए विधानसभा से राजभवन तक करेंगे पैदल मार्च। जी हां, अग्निपथ योजना की वापसी और युवाओं को नौकरी दिए जाने की मांग को लेकर राजद नेता तेजस्वी यादव ने 22 जून को पैदल मार्च का आह्वान किया है। जून की सुबह नौ बजे से महागठबंधन के सभी विधायक विधानसभा से लेकर राजभवन तक पैदल मार्च करेंगे। नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने ट्विटर के ज़रिए राजभवन तक पैदल मार्च निकालने का ऐलान किया है। तेजस्वी यादव ने ट्वीट करते हुए लिखा कि युवाओं की नौकरी और अग्निपथ योजना की बढ़ती मांग को लेकर 22 जून की सुबह 9 बजे से महागठबंधन के सभी विधायक विधानसभा से लेकर राजभवन तक पैदल मार्च करेंगे। बड़ी खबर 20 जून से 24 जून तक बंद रहेंगे सभी कोचिंग इंस्टीट्यूट, मुजफ्फरपुर डीएम का आदेश। जी हां, अग्निपथ स्कीम के खिलाफ तमाम विपक्षी पार्टियों ने 20 जून को भारत बंद का ऐलान किया है और इस योजना को वापस लेने की मांग की है। अग्निपथ योजना के विरोध में विभिन्न जिलों में उग्र प्रदर्शन उपद्रवियों द्वारा किया जा रहा है। इसी के मद्देनजर विधि व्यवस्था एवं शांति व्यवस्था को बनाए रखने के लिए मुजफ्फरपुर डीएम प्रणव कुमार ने ज़िले के सभी प्रकार के कोचिंग संस्थान को 20 जून से 24 जून तक बंद करने का आदेश दिया है। इस आदेश का उल्लंघन करने वालों के खिलाफ दंडात्मक कार्रवाई की जाएगी। बड़ी खबर, सेना में पहले से चल रही भर्ती प्रक्रियाएँ बंद, अब सिर्फ़ अग्निवीर से होगी जवानों का सिलेक्शन। जी हाँ, सेना में पहले से चल रही भर्ती प्रक्रियाएँ बंद हो चुकी है। अब जवानों की भर्ती सिर्फ़ अग्निवीरों के ज़रिए होगी। यह जानकारी कल 19 जून को रक्षा मंत्रालय की हाई लेवल मीटिंग के बाद डिपार्टमेंट ऑफ़ डिफेंस अफेयर्स के additional secretary lieutenant general Anil Puri ने दी है। उन्होंने बताया कि सेना काफ़ी समय से अधिक संख्या में नौ युवकों को सेना में भर्ती करने का विचार किया जा रहा है, लेकिन कोरोना काल में यह अवसर मिला है। उन्होंने बताया कि मौजूदा समय में अधिकांश सैनिक तीस वर्ष की आयु पार कर चुके हैं। सैन्य अफसरों को देर से कैडर मिल रहा है। इसी को देखते हुए यंग वर्क फोर्स की भर्ती के लिए अग्निपथ योजना शुरू की गई है। साथ ही उन्होंने कहा कि भर्ती में जो 10 फ़ीसदी के रिजर्वेशन का ऐलान किया गया है, वह लोगों के विरोध प्रदर्शन के कारण नहीं है, बल्कि पहले से ये योजना में ऐसा प्रावधान रखा गया है। मीडिया की ओर से जब सवाल किया गया कि सेना में पहले से भर्ती प्रक्रिया चल रही है, कुछ युवाओं का फ़िज़िकल टेस्ट हो चुका है तो कुछ ने लिखित परीक्षा पास कर ली है, कुछ का मेडिकल भी हो चुका है, ऐसे में अब इन युवाओं को क्या होगा? इसके जवाब में लेफ्टिनेंट जनरल पुरी ने बताया कि ऐसे युवाओं को अग्निवीर भर्ती के लिए फिर से अपनी योग्यता साबित करने का मौका मिलेगा। पिछले दो वर्ष में कोरोना के कारण भर्ती प्रक्रिया रुकी रही है। ऐसे में अब देखना होगा कि कितने लोग मेडिकल फिट है। योग्य जवानों की स्क्रीनिंग अब अग्निवीर भर्ती के ज़रिए की जाएगी।
अगली बड़ी खबर, तीनों सेनाओं ने बताया अग्निवीर भर्ती का प्लान, जानिए कब से शुरू होंगे आवेदन। जी हाँ, अग्निपथ योजना के तहत तीनों सेनाओं में अग्निवीर भर्ती की प्रक्रिया जल्द शुरू होगी। अग्निवीरों की भर्ती कब शुरू होगी और इस साल पहला बैच ट्रेनिंग के लिए कब जाएगा, इस संबंध में कल तीनों सेनाओं ने अपना प्लान मीडिया के सामने रखा। एयर मार्शल एस के झा ने बताया कि पहले बैच के अग्निवीर भर्ती के लिए रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया 24 जून 2022 से शुरू होगी। इस बैच के लिए फ़ेज़ वन की ऑनलाइन परीक्षा 24 जुलाई से शुरू होगी। वहीं पहले बैच की ट्रेनिंग के लिए रजिस्ट्रेशन दिसंबर में शुरू होंगे और इस प्रक्रिया को 30 दिसंबर तक पूरा कर लिया जाएगा। वहीं नौसेना में अग्निवीर भर्ती के लिए आवेदन इक्कीस नवंबर से लिए जाएँगे। इसके अलावा सेना में अग्निवीर के भर्ती का प्लान बताते हुए लेफ्टिनेंट जनरल बंसी पोनप्पा ने बताया कि इस साल दिसंबर के पहले सप्ताह तक सेना में पच्चीस हजार अग्निवीरों का पहला बैच भर्ती कर लिया जाएगा। इसके बाद फरवरी 2023 तक दूसरे बैच में अभ्यर्थियों की भर्ती कर यह संख्या चालीस हजार तक पूरी कर ली जाएगी। बड़ी खबर, पटना समेत 18 जिलों में बारिश और वज्रपात का अलर्ट, तीन जिलों में भारी बारिश की चेतावनी। जी हां, दक्षिण पश्चिम मानसून उत्तर बिहार में सक्रिय होने के साथ ही दक्षिण बिहार के पटना, गया, अरवल, नालंदा, नवादा समेत अन्य जिलों में अपना प्रभाव दिखा रहा है। मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार अगले दो दिनों में पूरे प्रदेश में इसका प्रभाव दिखेगा। धीरे धीरे मानसून राज्य के शेष हिस्से में सक्रिय हो जाएगा। रविवार को मौसम विभाग ने मानसून के पटना आगमन की आधिकारिक घोषणा कर दी है। साथ ही आपको बता दें कि प्रदेश में अगले 24 घंटे के दौरान प्रदेश के तीन जिलों के वैशाली, समस्तीपुर और खगड़िया जिले के एक दो स्थानों पर मेघ गर्जन के साथ भारी बारिश के आसार है। वहीं पटना, गया, नालंदा, शेखपुरा, नवादा, बेगूसराय, लखीसराय, जहानाबाद, पूर्वी व पश्चिमी चंपारण, सिवान, सारण, गोपालगंज, बक्सर, भोजपुर, रोहतास, भभुआ, औरंगाबाद एवं अरवल जिलों में मेघ गर्जन के साथ वज्रपात और हल्की वर्षा को लेकर ऑरेंज अलर्ट जारी करते हुए लोगों को चेतावनी दी गई है। बड़ी खबर, मानसून की एंट्री के साथ ही बिहार में नदियों का जलस्तर बढ़ा, कोसी से कमला बलान तक खतरे के निशान से ऊपर। जी हां, मानसून बिहार में पूरी तरीके से एक्टिव हो चुका है। लगातार उत्तर बिहार में कई जिलों के अंदर बारिश हुई है और इसका असर अब पूरे सूबे के नदियों पर दिखने लगा है। कोसी और बागमती के साथ साथ शनिवार देर शाम कमला बलान और ललबकिया नदी भी खतरे के निशान को पार कर गई है। बिहार में मानसून की एंट्री का असर नदियों के जलस्तर पर पड़ा है। नेपाल और सीमांचल में लगातार बारिश के बाद सूबे के नदियों का एक बार फिर से बढ़ना तेज हो गया है। कोसी सुपौल में लाल निशान से ऊपर बनी हुई है, जबकि शुक्रवार की रात बागमती, सीतामढ़ी और मुजफ्फरपुर में लाल निशान को पार कर गई है। देर शाम कमला मधुबनी के जयनगर में खतरे के निशान से ऊपर पहुंच गई है, जबकि झंझारपुर रेल ब्रिज के निकट लाल निशान से महज 40 सेंटीमीटर नीचे रह गई है। उधर ललबकिया भी पूर्वी चंपारण के ढाका में खतरे के निशान को पार कर गई है। इन सभी स्थानों पर नदी का जलस्तर लगातार बढ़ता ही जा रहा है। साथ ही गंडक नदी गोपालगंज, मुजफ्फरपुर और वैशाली में तो कोसी, सुपौल और खगड़िया में लगातार बढ़ रही है।
बड़ी खबर, bihar में नौ सौ छियानवे करोड़ रुपए से बन रहे पुल का पाया बहा। भागलपुर में कोसी के तेज बहाव में बहा निर्माणाधीन पुल का पाया 1400 टन था वजन। जी हाँ, भागलपुर के नवगछिया बीहपुर कोसी नदी के तेज बहाव में निर्माणाधीन पुल का पाया बह गया है। बहुप्रतीक्षित एन एच एक सौ छह मिसिंग लिंक बीहपुर से फुलोत तक कोसी नदी पर बन रहे पुल का 124 नंबर पाया हरिओ के त्रिभुवन घाट के समीप कोसी नदी के तेज बहाव में बह गया है। कोसी की मुख्य धारा में चार पाया है, उसमें से एक पाया बह रहा है। कोसी नदी पर पुल मुंबई की एफकॉन कंपनी बना रही है। बड़ी खबर, पटना के स्पाइस जेट की फ्लाइट में लगी आग, पायलट के सूझबूझ से टला पटना में बड़ा हादसा, यात्रियों ने पायलट को कहा थैंक यू. जी हाँ, पटना एयरपोर्ट पर स्पाइस जेट की फ्लाइट की इमरजेंसी लैंडिंग कराई गई है। इस दौरान अफरा तफरी मच गई है। दरअसल रविवार के दोपहर 12 बजे स्पाइस जेट की एस जी सात सौ पच्चीस जैसे ही टेक ऑफ कर ऊपर गई, उसके इंजन में अचानक आग लग गई, जिसके बाद आनन फानन में विमान की इमरजेंसी लैंडिंग करानी पड़ी। विमान में मौजूद सभी एक सौ अंठानवे यात्रियों को सुरक्षित बाहर निकाला गया। स्पाइस जेट के पायलट ने सूझबूझ से काम लिया और सुरक्षित विमान को लैंड कराया और पटना में बड़ा विमान हादसा होने से बचाया। यात्रियों ने विमान के पायलट को धन्यवाद कहा। सभी यात्रियों ने एक सुर में स्पाइस जेट के पायलट को थैंक यू कहा। मामले पर डीसीजे ने बताया कि पक्षी के टकराने से इंजन में आग लगी है। इसके बाद विमान की सेफ लैंडिंग कराई गई है। बड़ी खबर, सड़क मार्ग से bihar आने वाले छह राज्यों के लोगों को होगी कोरोना जांच, बढ़ते मामले पर सरकार चौकस। जी हाँ, छह राज्यों में कोरोना के बढ़ते मामले के बाद इन राज्यों से घर लौटने वालों का कोरोना जांच करेगा स्वास्थ्य विभाग। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में सूबे के सभी सिविल सर्जन को प्रधान सचिव प्रत्यय अमृत ने कहा है कि महाराष्ट्र, केरल, कर्नाटक, मध्य प्रदेश और बेंगलुरु में कोरोना के मामले तेजी से बढ़ रहे हैं। ऐसे में वहां से जो आ रहे हैं उनकी जांच करें। उन्होंने कहा है कि जो कंट्रोल रूम है उसे फिर से चालू करें। इसके अलावा रेल स्टेशन, बस स्टैंड और ग्रामीण इलाकों में जांच केंद्र बनाए। इसके लिए सीएचसी व पीएचसी प्रभारी को अलर्ट रहने का निर्देश दिया गया है। बड़ी खबर, राज्य में घर बनाना हुआ महंगा, बालू के साथ गिट्टी के दाम बढ़े, जाने अब कितना करना होगा खर्चा। जी हाँ, bihar में बालू के अवैध खनन व भंडारण को लेकर जिला प्रशासन लगातार अभियान चला रहा है। इसके कारण अवैध बालू खनन में ठहराव आ गया है। बालू मनमानी कीमत पर बेची जा रही है। इसके साथ बाजार में गिट्टी की भी कीमत में गर्माहट आ गई है। आरा में एक ट्रैक्टर यानी सौ सेफ्टी बालू की कीमत बिचौलिए पैंसठ सौ रुपये वसूल रहे हैं। वहीं भवन बनाने में महत्वपूर्ण सामग्री गिट्टी एक माह पूर्व जो बावन सौ रुपये में मिल रही थी वह अब बासठ सौ रुपये प्रति ट्रॉली पहुंच गई है। इसका एकमात्र कारण उत्तर प्रदेश के अरोरा से गिट्टी का आपूर्ति होना बताया गया है।
बड़ी खबर, bihar में वज्रपात से सत्रह लोगों की मौत पर सीएम नीतीश ने जताई संवेदना, पीड़ित परिवार को चार चार लाख रुपए देने का दिया निर्देश। जी हाँ, शनिवार के देर रात आंधी एवं वज्रपात से भागलपुर में तीन, वैशाली में तीन, खगड़िया में दो, कटिहार में एक, सहरसा में एक एवं मधेपुरा में एक व्यक्ति की मौत हो गई। वहीं कल भागलपुर में तीन, बांका में दो और मुंगेर में वज्रपात से एक और व्यक्ति की मौत हुई है। इस तरह राज्य में कुल सत्रह लोगों की मौत वज्रपात से हुई है। वज्रपात से हुई मौत पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार मर्माहत है और उन्होंने प्रभावित परिवारों के प्रति अपनी गहरी संवेदना व्यक्त की है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि आपदा के इस घड़ी में वे प्रभावित परिवारों के साथ खड़े हैं। मुख्यमंत्री ने सभी मृतक के परिजनों को तत्काल चार चार लाख रुपए अनुग्रह अनुदान देने के निर्देश दिए गए हैं। और अंत की बड़ी खबर, विश्व योग दिवस पर पहली बार bihar विधानसभा में होगा योगा, योगासन में दिखेंगे मंत्री और विधायक। जी हाँ, bihar विधानसभा के अध्यक्ष विजय कुमार सिन्हा की पहल पर 21 जून को विश्व योग दिवस पर पहली बार bihar विधानसभा परिसर में सुबह साढ़े छह बजे से साढ़े सात बजे तक योगाभ्यास का आयोजन किया जाएगा। इसमें bihar सरकार के मंत्री, विधानसभा के सदस्य और पूर्व सदस्य तथा सचिवालय के पदाधिकारी और कर्मी योगा करेंगे। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि विश्व योग दिवस हर साल किस दिन मनाया जाता है? इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।